नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे नए चैनल पर। आज दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं mahakal coridore के बारे में। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि महाकाल के कॉरिडोर का उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा ujjain में किया गया है। आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से बने उज्जैन महाकाल कॉरिडोर का ये नया महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग का पूरा इलाका सैंतीस हेक्टेयर के कुल क्षेत्रफल में फैला हुआ है। नौ सौ छियालीस मीटर लंबे कॉरिडोर से होकर मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश किया जाएगा। पच्चीस फुट ऊंची और पाँच सौ मीटर लंबी पेंटिंग वाली दीवार बनाई गई है। एक सौ आठ शिव स्तंभों का निर्माण किया गया है, जिसमें शिव की अलग-अलग मुद्राएं बनाई गई हैं। महाकाल पथ के किनारे भगवान शिव की मूर्तियां लगाई गई हैं। मंदिर में कमल कुंड, ओपन थिएटर और लेक फ्रंट एरिया भी बनाया गया है। यहाँ ई रिक्शा और इमरजेंसी वाहनों के लिए भी रास्ता बनाया गया है। मित्रों, आज बात करते हैं कि महाकाल के से संबंधित फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के बारे में, जो अमूमन सभी के मन में इन सब तरीके के क्वेश्चन रहते हैं कि महाकाल के दर्शन कितने बजे से कितने बजे तक होते हैं, उज्जैन महाकाल कब और कैसे जाना चाहिए, महाकाल में क्या प्रसाद चढ़ता है, महाकाल कॉरिडोर कितना बड़ा है, महाकाल कॉरिडोर का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है। तो इन सब क्वेश्चनों के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले महाकाल कॉरिडोर का नया नाम बदलकर क्या रखा गया है। ग्यारह अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने महाकालेश्वर मंदिर विस्तारीकरण योजना के पहले चरण का उद्घाटन किया था। इससे पहले इस पूरे परिसर को महाकाल कॉरिडोर के नाम से जाना जाता था, लेकिन बाद में इसका नाम बदलकर श्री महाकाल लोक रख दिया गया। अब दोस्तों बात करते हैं कि उज्जैन महाकाल कब जाना चाहिए। उज्जैन घूमने का सबसे अच्छा समय कब है? उज्जैन में गर्मियों में बहुत तेज़ गर्मी होती है। यहाँ गर्मियों में भारी गर्मी पड़ती है और सर्दियों में तेज़ सर्दी पड़ती है। इसलिए उज्जैन की यात्रा का सबसे अच्छा समय मार्च में से लेकर अप्रैल और अक्टूबर से लेकर नवंबर के महीनों में होता है। इस समय मौसम अनुकूल होता है। महाकाल के दर्शन कितने बजे से कितने बजे तक होते हैं? <clears throat> दोस्तों आपको बताते चलें श्रद्धालु प्रतिदिन ज्योतिर्लिंग महाकाल मंदिर में भगवान महाकाल के दर्शन करने के लिए सुबह छः बजे से लेकर दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक सात सौ पचास और पंद्रह सौ के टिकट पर जा सकते हैं। यह एक शुल्क वाली दर्शन करने की व्यवस्था है और अगर कोई व्यक्ति निःशुल्क दर्शन करना चाहता है तो उसके लिए भी व्यवस्था की गई है। जो व्यक्ति बिना टिकट खरीद कर दर्शन करने जाते हैं, उनको थोड़ी सी भीड़ का सामना करना पड़ता है और जो लोग टिकट लेकर दर्शन करने जाते हैं, उनको कुछ विशेष नियम के साथ में दर्शन कराए जाते हैं। महाकाल में दर्शन जाने के लिए सुबह भस्म आरती में शामिल होना बहुत ही रोमांचक होता है और जिसके लिए आपको पहले से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होता है। मित्रों, श्रद्धालु यहाँ भगवान महाकाल के दर्शन के अलावा धार्मिक पर्यटन भी कर सकेंगे। कॉरिडोर में घूमने फिरने और आराम करने की सुविधाएँ मिलेंगी। महाकाल कॉरिडोर में देश का पहला नाइट गार्डन बनाया गया है। यहाँ भगवान शिव, शक्ति, अन्य धार्मिक घटनाओं से जुड़ी करीब एक सौ निन्यानवे मूर्तियाँ स्थापित की गई हैं। ये मूर्तियाँ शिव पुराण के से जुड़ी कथाओं का बयान करती हैं। सप्तऋषि, नवग्रह मंडल, त्रिपुरासुरवध, कमल ताल में भगवान शिव की मूर्ति, शिव तांडव तांडव की विभिन्न प्रतिमाएँ और नंदी की विशाल प्रतिमा यहाँ दिखाई देगी। <clears throat> मूर्ति में क्यूआर कोड को स्कैन करके उनके बारे में आप जान सकेंगे। महाकाल मंदिर कॉरिडोर के विकास में सात सौ तिरानवे करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। इसमें 421 करोड़ मध्य प्रदेश सरकार और 221 करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने दिए हैं। इसके बाद मंदिर का एरिया दो हेक्टेयर से बढ़कर 20 हेक्टेयर हो गया है। महाकाल के पास ऐसी ऐतिहासिक रुद्र सागर तालाब की साफ सफाई कर इसे विकसित किया गया है। साथ ही रुद्र सागर तालाब में गिरने वाली गंदगी को भी रोक दिया गया है। उज्जैन के वरिष्ठ ज्योतिषाचार्य आनंद शंकर व्यास ने जानकारी देते हुए बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाँचवें प्रधानमंत्री होंगे जो महाकाल के दर्शन करेंगे। इससे पहले प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने भी बाबा महाकाल के दर्शन किए हैं। मित्रों, उज्जैन में बना कॉरिडोर काशी विश्वनाथ में बना कॉरिडोर से लगभग चार गुना बड़ा है।
महाकालेश्वर वाटिका, महाकालेश्वर मार्ग, shiv अवतार वाटिका, प्रवचन हाल, रुद्र सागर तट विकास, अर्धपथ क्षेत्र, धर्मशाला और पार्किंग सर्विसेज भी तैयार हैं। इससे भक्तों को दर्शन करने और कॉरिडोर में घूमने का खास अनुभव होने वाला है। महाकाल के पथ पर सबसे पहले आपको नजर आएगा महाकाल का सबसे प्रिय नंदीगण, जिसके एक द्वार का स्वरूप देखकर विशाल काय रूप शिखर पर चार नंदी प्रतिमाएँ विराजमान कर द्वार बनाया गया है। नंदी द्वार के प्रवेश के बाद आपको कॉरिडोर में कमल को नजर आएगा, जिसके बीच बीचों बीच ध्यान मुद्रा में दिखाई देंगे और <clears throat> चार अलग अलग दिशाओं में चार सिंह की मूर्तियाँ लगाई गई हैं। फव्वारे में इस कमल कुंड की खूबसूरती रात की रोशनी में देखते ही बनती है। दरअसल माना जाता है कि महाकाल वन के वक्त इस स्थान पर कमल खिला करते थे, इसी वजह से इस स्थान पर कमल को तैयार कर shiv को ध्यान मुद्रा में मूर्त रूप में दिखाया गया है। यात्रियों के लिए आरओ वाटर द्वारा पानी पीने की बहुत सुंदर व्यवस्था की गई है, जहां पर आप मंदिर दर्शन करने से पहले या बाद में पानी पीने के लिए शुद्ध ठंडा जल प्राप्त कर सकते हैं। इसमें आधुनिकता के आधार पर बहुत सुंदर बड़ा फैन लगाया गया है, जिसको देखकर आप अचंभा महसूस करेंगे। और ये जेसीबी कंपनी द्वारा इतना बड़ा फैन लगाया गया है। सुंदर कॉरिडोर खूबसूरत तो है ही, साथ में कमल कुंड के ठीक सामने सबसे बना है, जिसके बीचों बीच कॉरिडोर का सबसे चौवन फीट ऊंचा शिव स्तंभ बना है। सबसे ऊपर पांच मुखी shiv, फिर नीचे और यात्रियों को दर्शन करने के लिए, दर्शन के लिए बहुत ही सुंदर व्यवस्था करी गई है। कैसे उनको रोपवे।
दोस्तों, इतनी भीड़ होने के बावजूद भी मंदिर परिसर में जो पुराना गर्भगृह है और उसके आसपास सुंदर डेवलपमेंट करके इतना व्यवस्थित बना दिया गया है, जिससे कि आपको भगवान महाकाल के दर्शन करने में परेशानी नहीं होगी। मंदिर दर्शन करने के बाद अभी आधुनिकता के आधार पर बी आर सिनेमा द्वारा हम लोगों को लाइव थ्री डायमेंशनल भगवान के दर्शन करने का भी अनुभव प्राप्त हुआ। इसमें बी आर ग्लासेस द्वारा आप साक्षात भगवान के बिल्कुल बगल में बैठकर दर्शन कर सकेंगे। एक अलग तरीके का अनुभव अगर आप करना चाहते हैं तो मेरी आप लोगों से निवेदन है कि इस तरीके से आप बी आर ग्लासेस के द्वारा भगवान का बहुत सुंदर दर्शन कर सकते हैं।